हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने परिवार रोजगार विद Ankit में। मैं हूं रंजन राज। उम्मीद करता हूं आपसे बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे और आपकी जो तैयारी है बहुत अच्छे तरीके से चल रही होगी। तो जल्दी से आप लोग एक बार जुड़ेंगे और आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है, Chassis और सस्पेंशन सिस्टम के बारे में जो ऑटोमोबाइल में उपयोग होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो स्वागत है आप लोगों का। लेखराम, विष्णु, महेंद्र, जगदीश, सतीश, मोंटी, ठीक है, बादल, सभी लोग हमारे साथ जल्दी जल्दी जुड़ेंगे, जल्दी जल्दी जुड़ेंगे और फिर हम लोग क्या करेंगे, अपने टॉपिक को शुरू करेंगे। आज ये आप मान के चलिए कि लगभग लगभग जो हमारा टेक्निकल वाला पार्ट चल रहा था उसका क्या है, आज हमारा लास्ट टॉपिक है, यानी कि सस्पेंशन और हम लोग Chassis के बारे में पढ़ लेंगे तो हमारा इसी के साथ जो टेक्निकल पार्ट है वो ख़त्म हो जाएगा और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ड्राइवर वाला जो पार्ट है वो शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए, कल तो भाई आपका वो होगा, कल तो आपका क्या होगा, प्रैक्टिस क्वेश्चंस होगी, प्रैक्टिस क्वेश्चंस होगा कल। ठीक है भाई, करवा देंगे लुब्रिकेशन सिस्टम, लेकिन वो मिसलेनियस में लास्ट में एकदम करवाया जाएगा, जो आपके सिलेबस में नहीं है। अगर आप उसको बोल रहे हैं तो वो मिसलेनियस टॉपिक्स के अंतर्गत लास्ट में एकदम क्या किया जाएगा, उसको करवाया जाएगा। ठीक है, चलिए चलिए आइए अब हम लोग अपनी क्लास को शुरू करते हैं और आज हम लोग पढ़ेंगे Chassis और सस्पेंशन सिस्टम के बारे में। तो जल्दी जल्दी देख लेते हैं, बहुत ही छोटा टॉपिक है, बहुत ही इसमें प्रश्न भी इससे बहुत नहीं बनते हैं, तो आपको बस क्या करना है, इसको जल्दी जल्दी समझना है। सभी को राम राम, सभी को गुड इवनिंग, सभी को नमस्कार। अब आप लोग इधर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो देखिए ऑटोमोबाइल Chassis क्या होता है, एक इस्पात, यानी कि आप इसको इस्पात को इंग्लिश में क्या बोलोगे, स्टील। एक स्टील का बना ढांचा होता है जिस पर विभिन्न ऑटोमोबाइल के घटक, जैसे कि क्या होता है, जैसे कि आपका engine, tyre, axle, brake, steering आदि को क्या किया जाता है, जोड़ा जाता है। इसे वाहन का सबसे महत्वपूर्ण अंग माना जाता है, जो विभिन्न परिस्थितियों में वाहन को शक्ति और स्थिरता क्या करता है, प्रदान करता है। शक्ति और क्या करता है, स्थिरता प्रदान करता है। तो यहाँ पे आप ध्यान से चीजों को देखेंगे, इसकी डिफिनीशन को जो लोग लिखना चाहें वो जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लेंगे और हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे, जहां से प्रश्न बनेगा उन चीजों की तरफ फोकस करेंगे। ठीक है, ठीक। और देखिए यहाँ पे अब हम लोग पढ़ेंगे Chassis के अवयव। Chassis के अवयव यानी कि कौन कौन से, वैसे तो बहुत कंपोनेंट छोटे छोटे पार्ट्स से लेकर सब कुछ हमारे कहाँ पर माउंट होते हैं, Chassis पर माउंट होते हैं। लेकिन कुछ ये क्या है, ये कुछ हमारे मुख्य घटक हैं। ये कुछ क्या है, हमारे मुख्य घटक हैं जो क्या होते हैं, Chassis पर होते हैं। जैसे कि हो गया हमारा Chassis का फ्रेम हो गया, फ्रंट सस्पेंशन हो गया, स्टीयरिंग जो मैकेनिज्म है वो भी कहाँ पर माउंट होता है, Chassis पर माउंट होता है। इंजन, क्लच, गियर बॉक्स सभी कहाँ पर होते हैं, हमारे Chassis पर होते हैं। प्रोपेलर शाफ्ट हो गया, रियर स्प्रिंग हो गया, डिफरेंशियल हो गया, शॉक एब्जॉर्बर हो गया, ब्रेकिंग सिस्टम हो गया और जो हमारा फ्यूल टैंक हो गया। ये सभी क्या हैं, Chassis के आप इसको कंपोनेंट नहीं बोल सकते एक तरह से, यानी कि ये सभी क्या हैं, Chassis के ऊपर भाई एक आधार हो गया, एक आपका बेस हो गया। जैसे आपको किसी कंपटीशन की तैयारी करनी है तो आपका बेस बढ़िया होना चाहिए, बेस मजबूत होना चाहिए। उसी तरीके से अच्छा जो ऑटोमोबाइल वही होगा जिसका Chassis क्या होगा, मजबूत होगा। जिसका Chassis भाई करवा देंगे, बिल्कुल करवा देंगे, बिल्कुल करवा देंगे दीपू जी, आप परेशान मत होइए, बिल्कुल करवा देंगे, ठीक है। तो इस पे क्या होता है, सभी जो कंपोनेंट्स है ऑटोमोबाइल के वो क्या होते हैं, माउंट होते हैं, लगे हुए होते हैं। चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे तो ये है आपका फिगर। फिगर को आप देखेंगे और Chassis में क्या होते हैं, कौन-कौन से भाग होते हैं, इसके बारे में हम लोग क्या करेंगे, इसके बारे में हम लोग यहाँ पे समझेंगे। सारी चीजों को मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, सारी चीजों को मैं आपको पहले ही पढ़ा चुका हूँ। जैसे कि बात करें रेडिएटर की, रेडिएटर, रेडिएटर कहाँ पर लगा होता है, ऑटोमोबाइल में सबसे आगे की तरफ लगा होता है। ये क्या काम करेगा, यहां से हवा आएगी तो रेडिएटर क्या होगा, ठंडा होगा और ठंडे पानी को क्या करेगा, इंजन में सर्कुलेट करने का काम करेगा। फिर हमारा हो गया इंजन, इसके बाद हमारा आ गया क्लच, इसके बाद हमारा आ गया गियर बॉक्स, फिर हमारा आ गया प्रोपेलर शाफ्ट, फिर हमारा आ गया डिफरेंशियल, ठीक है, व्हील एंड टायर, फिर यहाँ पे आ गया रियर एक्सल, यहाँ पे आ गया यूनिवर्सल ज्वाइंट, ठीक है, यहाँ पे आगे पीछे आपका पेट्रोल टैंक होता है। और ये जो मेंबर होते हैं, यानी कि जो इस तरह के क्षैतिज मेंबर, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल मेंबर, और इसको हम लोग क्या बोलेंगे, जो इस तरह के हमारे मेंबर होंगे Chassis में, जो हमारे इस तरीके के मेंबर लगे होंगे, इस तरीके की जो रॉड वगैरह लगी होगी इस डायरेक्शन में, उसको हम लोग बोलेंगे वर्टिकल मेंबर, और इसको क्या बोलेंगे, हॉरिजॉन्टल मेंबर, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ऊपर का इसका व्यू देख लीजिए, ये हमारा क्या है, स्टीयरिंग लगा होता है, गियर शिफ्टिंग लीयर लगा होता है, ये हमारा क्या है, फ्रेम, यहाँ पर ये फिर से प्रोपेलर शाफ्ट दिखा दिया है, ये हमारा क्या है, रियर स्प्रिंग और साइकिल। साइकिल क्या काम करता है, सकल पिन एक पिन की आकार का होता है जो लीफ स्प्रिंग को Chassis से जोड़ने का काम करता है। ये प्रश्न भी बनता है, तो इस प्रश्न को आप ध्यान रखिएगा। जो हमारा साइकिल पिन होता है वो क्या काम करता है, साइकिल पिन आप यहाँ पे लिख लेंगे कि ये लीफ स्प्रिंग को, लीफ स्प्रिंग अभी हम लोग आगे पढ़ेंगे डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में, तो वहां पे आपको लीफ स्प्रिंग के बारे में और भी चीजें बताऊंगा। सकल पिन क्या काम करेगा, लीफ स्प्रिंग को Chassis से जोड़ने का काम करता है, ठीक है। रंजीत जी आपको भी दिल से बहुत सारा प्यार, ठीक है। चलिए किंग पिन भी बोलते हैं, बिल्कुल अब हम लोग आगे बढ़ेंगे Chassis फ्रेम का महत्व। देखिए इसमें बहुत कुछ आपको दिमाग नहीं लगाना है, बस एक आप इस चीजों को समझते चलिए। महत्व में आपसे पूछ लेगा कि Chassis क्या काम करता है, कैसे वर्क करता है, बस इसलिए मैं थोड़ा सा फास्ट चल रहा हूं क्योंकि इसमें समझने लायक कुछ है ही नहीं। जहां से प्रश्न पूछेगा वहां मैं आपको क्या कर दूंगा, स्पीड को डाउन कर दूंगा, और जहां से प्रश्न बनेगा वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए Chassis फ्रेम का महत्व क्या है। पहला पॉइंट है, खास तौर पर Chassis पूरे वाहन के भार को क्या करती है, वहन करती है, सभी को पता है। इसके अलावा क्या करती है, इसके अलावा यह वाहन में अलग अलग उपकरणों के लिए क्या करती है, जगह प्रदान करने का काम करती है। कैसे प्रदान करती है, अभी जब हम लोग टाइप्स ऑफ Chassis के बारे में पढ़ेंगे तो वहां पे सारी चीजों को समझेंगे। तीसरा पॉइंट क्या है कि किसी भी वाहन में Chassis विभिन्न सिस्टम जैसे इंजन, गियर बॉक्स आदि के वजन को भी क्या करती है, उठाने का काम करती है। जल्दी से जो बच्चा स्क्रीनशॉट लेने वाला होगा इसका स्क्रीनशॉट लेगा और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है। चलिए चौथा पॉइंट इसमें क्या है कि इसके साथ साथ यानी कि जो हमारे इंजन, गियर बॉक्स या जो कंपोनेंट हैं उनका वजन ढोने के साथ साथ क्या करती है, वाहन की Chassis यात्रियों के वजन के साथ साथ सामान का भी वजन उठाती है। पांचवा पॉइंट क्या है, खराब सड़कों की वजह से पैदा होने वाले तनाव को क्या करती है, रोकती है, और पूरे बॉडी को क्या, एक तरह से पूरी जो ऑटोमोबाइल है बॉडी, उसको क्या करती है, उसको क्या करती है, उसको एक स्टेबल करने का काम करती है, यानी कि स्थिरता क्या करती है, प्रदान करती है। बीतने पर चौक से कुछ दूर तक जाया जा सकता है, ऐसा क्यों होता है? रंजन राज सर का लाडला भाई धन्यवाद। देखिए सर, बाइक में कार्बोरेटर चोक लेने के बाद कुछ दूर तक क्यों जाया जा सकता है, इसका रीजन ये है भैया, देखो जब आप चोक लेते हो तो कार्बोरेटर में क्या होता है, कुछ न कुछ ऑयल रहता है, और चोक क्या काम करता है, जो आपकी एयर एयर के यानी कि एयर के मार्ग को क्या कर देता है, अवरुद्ध कर देता है एक तरह से, जिससे क्या होता है, चोक से हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ दूर जा सकते हैं। चोक से हम लोग क्या कर सकते हैं, कुछ दूर जा सकते हैं। उस पर चुंबक क्यों चिपक जाता है? Chassis अगर स्टील का होता है तो उस पर चुंबक क्यों चिपक जाता है गुरुजी? भाई देखो, अब इसका रीजन तो मुझे नहीं पता। स्टील का बना होता है, हो सकता है उसमें आयरन की मात्रा ज़्यादा हो, इस वजह से उसमें चुंबक चिपक जाता हो। और ऐसा नहीं है कि हर जो वाहन का Chassis है वो स्टील का ही बनाया जाता है, कुछ का Chassis जो है आयरन का भी बना हो सकता है, जिसे हम लोग बोलते हैं रोट आयरन। ठीक है, एक हमारा लोहा होता है पिटवा लोहा, जो कि बहुत मजबूत लोहा होता है। ठीक है, रोट रोट आयरन। ठीक है, तो इस लोहे का भी हमारा Chassis बनाया जा सकता है, इस लोहे का भी हमारा Chassis बनाया जा सकता है। भाई बिल्कुल शुरू करेंगे, प्रैक्टिस सेट बहुत जल्दी शुरू हो जाएगा। पूरे पार्ट का टेक्निकल प्लस ड्राइवर पार्ट दोनों का प्रैक्टिस सेट जब हम लोग शुरू करेंगे तो सम्मिलित रूप से शुरू करेंगे। ठीक है, चलिए चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। Types of chassis, types of chassis के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला है आपका कन्वेंशनल Chassis, दूसरा है सेमी फॉरवर्ड Chassis और तीसरा है फुल फॉरवर्ड Chassis. ये जो Chassis के प्रकार हैं वो इंजन के स्थान के आधार पर, आप तो यहाँ पे लिखेंगे इंजन के, इंजन के स्थान के, इंजन के स्थान के आधार पर Chassis के प्रकार, आधार पर यहाँ पे लिख लीजिएगा Chassis के प्रकार। पहला है कन्वेंशनल Chassis, जिसे हिंदी में हम लोग बोलते हैं पारंपरिक, पारंपरिक Chassis, ठीक है। दूसरा हमारा क्या हो गया, दूसरा हमारा हो गया सेमी फॉरवर्ड Chassis और तीसरा हो गया फुल फॉरवर्ड Chassis. टाइप्स आपसे पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से कौन Chassis का प्रकार है और कौन Chassis का प्रकार नहीं है, ठीक है। चलिए चलिए अब इसके बाद हम लोग बढ़ेंगे। पहला जो हमारा Chassis है वो कौन सा Chassis है, वो कन्वेंशनल Chassis है। अब इसमें पहले आप एक दो लाइन लिखेंगे और फिर मैं आपको इसके बारे में समझाऊंगा। तो इसमें आप लिखेंगे, इसमें कन्वेंशनल Chassis में क्या होता है, इसमें इंजन ड्राइवर, ड्राइवर केबिन के सामने स्थित होता है। ड्राइवर केबिन के सामने क्या होता है, स्थित होता है, ठीक है। जिससे होता क्या है, जिससे, जिससे ड्राइवर को, ड्राइवर को पहियों के, पहियों के ठीक आगे का भाग, ठीक आगे का भाग क्या होता है, नहीं दिखता है। पहियों के आगे का, ठीक पहियों के आगे का भाग नहीं दिखता है। ये हमारा होता है कन्वेंशनल Chassis. लिखेंगे साथ ही साथ, साथ ही साथ स्थान, यानी कि जो इंजन वाला स्थान है वो क्या हो जाता है, अनुपयोगी हो जाता है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे साथ ही साथ इंजन वाला स्थान क्या हो जाता है, अनुपयोगी हो जाता है, अनुपयोगी हो जाता है।
अनुपयोगी का मतलब यानी कि अब इस जगह, यानी कि देखिए कार है, कार वगैरह में कौन सा Chassis उपयोग किया जाता है, कन्वेंशनल Chassis. अभी इसका रीजन भी मैं आपको बताऊंगा क्यों ऐसा होता है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर देखिए ये जो इंजन है कहाँ पर है, देखिए ये पूरा भाग इंजन कहाँ पर है, ड्राइवर के सामने, ड्राइवर केबिन, ये ड्राइवर का केबिन है और इसके सामने हमारा क्या है, इंजन स्थित है। अब इसके होगा क्या कि ड्राइवर देखिए जब देखेगा देखेगा तो उस कुछ दूरी यानी कि पहियों के ठीक सामने वाला जो भाग है वो उसको क्या होगा, नहीं दिखेगा। पहियों के ठीक सामने वाला जो भाग है वो उसको ये वाला जो भाग है नहीं दिखेगा। पहला नुकसान तो ये है। दूसरा नुकसान ये है कि ये जो आपका जगह है, ये जो आपकी पूरी जगह है, ये क्या है, अनयूटिलाइज्ड है, यानी कि इसको हम लोग किसी भी आ, यात्री को बैठने के लिए या किसी सामान को रखने के लिए नहीं प्रयोग कर सकते हैं। तो आपके मन में एक सवाल आएगा भैया कि अगर सामने का भाग हमको सही से दिख नहीं रहा है, हम लोग यहाँ पे यात्री नहीं बैठा सकते, सामान नहीं रख सकते, तो इसको हम लोग प्रयोग करते ही क्यों है? इसका रीजन आपको अगला वाला Chassis जब आप पढ़ेंगे तो उसमें क्या होगा समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इसको आप क्या करेंगे, इसको आप नोट करेंगे। चलिए अब हम लोग आगे जो बढ़ते हैं, अगला जो Chassis है हमारा वो है सेमी फॉरवर्ड Chassis. अगला जो Chassis है वो क्या है भैया, सेमी फॉरवर्ड Chassis. अब देखिए इसमें क्या होगा, कन्वेंशनल Chassis में क्या हो रहा था, पूरा जो इंजन है वो ड्राइवर केबिन के सामने स्थित होता था, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, ये जो आधा इंजन आपको दिख रहा है, आधा इंजन कहाँ पर होगा, ये इंजन का आधा भाग क्या होगा, ड्राइवर के केबिन के नीचे होगा और आधा भाग ही केबिन के क्या होगा, सामने होगा। तो ये जो भाग केबिन के नीचे है, यानी कि इसको हमने ऐसे रखा है कि केबिन के नीचे आ जाए, इसके ऊपर हमने क्या किया, केबिन बना लिया। तो आधे आधे के ऊपर वाला, यानी कि जो इंजन का आधा भाग है उसके ऊपर वाला भाग हमने क्या कर लिया, यूटिलाइज कर लिया। यहाँ पर हम सवारी भी बैठा सकते हैं, सामान वगैरह भी रख सकते हैं, ड्राइवर के बैठने की जगह भी ये होती है। तो ये होता है हमारा सेमी फॉरवर्ड Chassis, यानी कि ऐसा इंजन जिसमें इंजन का आधा भाग ड्राइवर केबिन के नीचे होता है, उस Chassis को हम लोग क्या बोलते हैं, उस Chassis को हम लोग बोलते हैं सेमी फॉरवर्ड Chassis. तो आप इसमें लिखोगे वह Chassis, वह Chassis जिसमें जिसमें क्या होता है, इंजन का इंजन का आधा भाग, इंजन का आधा भाग क्या होता है, ड्राइवर केबिन के नीचे होता है। ड्राइवर केबिन के क्या होता है, केबिन के नीचे होता है।
ठीक है, तो बस इतना आपको जानना है और इसको आपको समझ लेना है कि भैया इंजन का आधा भाग होगा। ठीक है, ये मॉडल डैम्पर में होता है, बिल्कुल बिल्कुल। चलिए अब आगे हम लोग बढ़ते हैं फुल फॉरवर्ड Chassis. देखिए ये जो फिगर है ये क्या है, फुल फॉरवर्ड Chassis है। अब देखिए इसमें इंजन आपको कहीं बाहर दिखेगा ही नहीं, पूरा जो इंजन है वो क्या होगा, ये जो ड्राइवर केबिन आपको दिख रहा है, पूरा जो इंजन है इसी के नीचे क्या होगा, हमारा स्थित होगा। तो ऐसा Chassis जिसमें इंजन पूरी तरह से क्या होता है, पूरा इंजन ड्राइवर केबिन के नीचे स्थित होता है, उस Chassis को हम लोग क्या बोलते हैं, फुल फॉरवर्ड Chassis. उस Chassis को हम लोग क्या बोलेंगे, फुल फॉरवर्ड Chassis. आप इसमें लिखेंगे, इसमें पूरा इंजन, पूरा इंजन ड्राइवर केबिन के नीचे क्या होता है, स्थित होता है, स्थित होता है। ठीक है, अब ये सब आप लिख लीजिएगा कि इसके ऊपर की पूरी जगह को हम लोग सामान रखने या यात्री को बैठाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। ट्रक जो आपका बस वगैरह होता है उसमें भी कौन सा होता है, उसमें भी होता है हमारा फुल फॉरवर्ड Chassis. अब देखिए कार वगैरह हम इसको इसलिए उपयोग नहीं करते क्योंकि कार हमारा क्या है, लग्जेरियस आइटम है, यानी कि जो जिन लोगों के पास पैसा है वही लोग कार वगैरह रखते हैं। तो अब देखिए जब इंजन केबिन के नीचे आप लगाएंगे तो इंजन क्या होता है, हीट जनरेट करता है। जब हीट निकलेगी इंजन से तो कुछ ना कुछ उसमें हीट तो ऊपर की ड्राइवर की तरफ जाएगी ही, तो ड्राइवर क्या होगा, अनकंफर्टेबल होगा। तो भाई ठीक है, लॉरी वाला ट्रक ड्राइवर है तो, तो मैनेज कर लेगा, अपना चला लेगा, लेकिन जो लग्जीरियस आदमी है, अमीर आदमी है, वो क्या करेगा, इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करेगा। भाई वो कार अपने किसके लिए ले रहा है, कंफर्ट के लिए ले रहा है। तो इसीलिए कार वगैरह में जो हमारा सेमी फॉरवर्ड और फुल फॉरवर्ड जो Chassis है उसका उपयोग नहीं किया जाता है। उसमें कौन सा, भले उसके कुछ नुकसान है, लेकिन उसमें कौन सा Chassis उपयोग किया जाएगा, कन्वेंशनल वाला Chassis उपयोग किया जाएगा। ठीक है, चलिए चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। Chassis के कुछ अन्य प्रकार, तो आप यहाँ पे लिखेंगे बनावट के आधार पर, यानी कि इनकी संरचना के आधार पर, बनावट के आधार पर Chassis के प्रकार। तो आप यहाँ पे लिख लेंगे बनावट के आधार पर, बनावट के आधार पर, ठीक है, यानी कि कैसे बने हैं उसके आधार पर। तो देखिए पहला क्या है, लैडर Chassis है, कुछ इस तरीके का होता है, यानी कि इसमें देखिए ये आपके लगे होते हैं हॉरिजॉन्टल मेंबर, ये आपके क्या लगे होते हैं, हॉरिजॉन्टल मेंबर लगे होते हैं, ठीक है। तो एक सीढ़ी नुमा संरचना क्या करते हैं, सीढ़ी नुमा संरचना बनाते हैं, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, लैडर Chassis या सीढ़ी Chassis कहा जाता है। अब इससे आपको जो पॉइंट ध्यान रखना है वो है सिर्फ एक, ये Chassis क्या होते हैं, काफ़ी भारी होते हैं, यानी कि जो लैडर Chassis होते हैं काफ़ी भारी होते हैं और उन्हीं वाहनों में उपयोग किया जाता है जिन्हें भारी सामान ढोने की क्या हो, जिन्हें भारी सामान ढोने की आवश्यकता होती है। प्रश्न आपसे जो सिंगल एक प्रश्न पूछेगा यहाँ से यही पूछ सकता है कि भैया भारी वाहनों में किस Chassis का प्रयोग किया जाता है, तो आप क्या बताओगे, लैडर Chassis का प्रयोग किया जाता है। अगले अगले की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। ये है आपका बैकबोन Chassis. इस तरीके का आपका क्या होता है, बैकबोन Chassis होता है। इसमें क्या होती है, एक सिंगल रॉड होती है जो आगे और पीछे के पार्ट को क्या करती है, कनेक्ट करने का काम करती है। ये है हमारी सिंगल रॉड, आप इसे सिंगल ट्यूब भी बोल सकते हो, जो भी बोल लो। ये क्या करती है, आगे वाले पार्ट को पीछे वाले पार्ट से कनेक्ट करने का काम करती है। बैकबोन हमारी जैसे रीढ़ की हड्डी हो गई, क्या करती है, पूरे शरीर का क्या करती है, लोड लेती है। तो इसी तरीके से क्या है, ये एक बैकबोन है जो आगे वाले पार्ट को पीछे वाले पार्ट से कनेक्ट करती है। इसमें एक मजबूत मजबूत ट्यूब होती है जो फ्रंट और क्या करती है, रियर सस्पेंशन को जोड़ने का काम करती है। किसमें, बैकबोन Chassis में, बैकबोन Chassis में, ठीक है। सर Chassis ओके नाम, ओके नाम हिंदी में बताएं। भाई Chassis को हिंदी में भी Chassis ही बोलते हैं, Chassis ही बोलते हैं, ठीक है। चलिए चलिए भाई, अब तीसरा वाला है मोनोकॉक Chassis. तीसरा वाला कौन सा है, तीसरा वाला है मोनोकॉक Chassis. अब इसमें क्या किया जाता है कि Chassis के साथ साथ वाहन की पूरी बॉडी, खोल या जिसे आप लोग इंग्लिश में बोल सकते हो सेल, उसको भी क्या कर दिया जाता है, ढाल दिया जाता है। तो मतलब सुरक्षा की दृष्टि से आप यहाँ पे एक पॉइंट भी लिखोगे, सुरक्षा की दृष्टि से, सुरक्षा की दृष्टि से, दृष्टि से क्या है, ये Chassis काफी अच्छा है, ये Chassis क्या है, काफी अच्छा है, ठीक है। यानी कि Chassis बना और उसके बाद ये देखिए कार की पूरी बॉडी है, ये जो उसके बाहर का पूरा आउटर सेल है इसी के साथ Chassis के साथ बनाया जाता है। तो जिससे हमको क्या मिलती है, एक मजबूती, एक्स्ट्रा मजबूती। भाई अलग अलग आप जोड़ोगे, ठीक है, इसमें क्या होगा, एक ही साथ मैक्सिमम चीज़ों को बना दिया जाएगा, तो इससे क्या होगी, एक्स्ट्रा मजबूती प्राप्त होगी, एक्स्ट्रा मजबूती प्राप्त होगी। और सुरक्षा की दृष्टि से जो हमारा मोनोकॉक Chassis है वो क्या होता है, काफ़ी अच्छा होता है। अगर प्रश्न आपसे पूछे सुरक्षा की दृष्टि से, सेफ्टी की दृष्टि से कौन सा Chassis हमारा अच्छा है, तो आप क्या बताओगे, मोनोकॉक Chassis हमारा काफ़ी अच्छा है।
नहीं, एक ही नहीं होता भाई, एक ही नहीं होता, अलग अलग होता है। चलिए, ये है हमारा ट्यूबलेस Chassis. ये क्या है हमारा? ये है ट्यूबलेस Chassis. इसमें क्या होगा, इस Chassis का उपयोग मुख्यतः रेस कारों में किया जाता है, आपको इतना ही ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरह का कुछ Chassis होगा और इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, इस Chassis का जो उपयोग है वो रेस कारों में किया जाएगा। वो किस में किया जाएगा? रेस कारों में किया जाएगा। ठीक है, चलिए इतना समझ में आया, इतना समझ में आया, क्योंकि बहुत ही सिंपल टॉपिक था भाई, बहुत ही सिंपल था, कुछ इसमें खास समझना था नहीं। बस आपसे कहा जो प्रश्न पूछेगा टाइप से पूछेगा, कन्वेंशनल से पूछ सकता है, सेमी फॉरवर्ड, फॉरवर्ड से पूछ सकता है, फुल फॉरवर्ड, और इनसे कुछ प्रश्न पूछ सकता है। बस इतना आपको समझना है, बहुत ही सिंपल क्या है ये टॉपिक है। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे सस्पेंशन सिस्टम के बारे में। अब हम लोग आगे पढ़ेंगे सस्पेंशन सिस्टम जो है हमारा क्या होता है। यहाँ से थोड़े से ज़्यादा Chassis की अपेक्षा थोड़े से ज़्यादा प्रश्न बनने की संभावना रहती है। सर स्टार्टिंग सिस्टम भी करवाना, भाई मैं करवा दूंगा, मैं आपको पहले भी कह चुका हूं कि मैं करवा दूंगा, लेकिन ये चीज़ें जो सिलेबस में नहीं है वो मैं लास्ट में करवाऊंगा मिसलेनियस के माध्यम से। अभी जो चीज़ आपके सिलेबस में है उसको मैं कंप्लीट कराऊंगा और उसके बाद मैंने आपको कहा है कि मैं आपको जो भी आपकी डिमांड है, जो मुझे लगेगा कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से और ज़रूरी है, उन चीज़ों को लास्ट में मैं मिसलेनियस दो तीन क्लासों में सारी चीज़ों को कवर करा दूंगा। ठीक है प्रकाश जी, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए अब यहाँ पे सस्पेंशन सिस्टम को समझते हैं कि सस्पेंशन सिस्टम में हम शॉक एब्जॉर्बर का उपयोग करते हैं। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट यही है, बाकी स्टेबिलिटी वगैरह ये सारी चीज़ें तो है ही। वाहन को क्या करता है, स्थिरता प्रदान करता है। जब आप मोड़ वगैरह लेते हैं तो उस समय वाहन हमारा पलटे नहीं, उसमें भी सस्पेंशन सिस्टम क्या करता है, अच्छा नियंत्रण करता है। लेकिन सबसे इसका जो महत्वपूर्ण काम करता होता है सस्पेंशन सिस्टम का, वो होता है शॉक को एब्जॉर्ब करना और वाइब्रेशन को क्या करना, वाइब्रेशन को कम करना। तो इसमें लिखेंगे सस्पेंशन सिस्टम में हम शॉक एब्जॉर्बर का उपयोग करते हैं जो रफ रोड कंडीशंस व्हीकल के आधार पर बेस को डैमेज होने से बचाता है तथा राइड को स्मूथ बनाता है और सामान में डैमेज होने से क्या करता है, बचाता है। यही होता है सस्पेंशन सिस्टम सिस्टम का मुख्य काम। ठीक है, मो मोकोनिक और मोनोकॉक Chassis एक ही होता है भाई, वो एक ही होता है, वो कहीं कहीं बुक में मिसप्रिंट हो गया होगा। मोनोकॉक Chassis एक ही होता है, मोनोकॉक Chassis भाई एक ही होता है। ठीक है, तो ये होता है सस्पेंशन सिस्टम का कार्य। अब देखिए काम क्या होता है, वही मैंने आपको बताया, जब व्हीकल हाई स्पीड में जा रहा हो, शार्प टर्न लेने हो, ब्रेक लगाना है, उस समय यह क्या करता है, वाहन को स्टेबल करने का काम करता है, स्थिर रखने का काम करता है। अब आइए जो फिगर है उसको समझ लेते हैं और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक एक पार्ट के बारे में इसकी स्टडी करेंगे, जो कि आपसे क्या बनता है, प्रश्न बनता है, उन्हीं चीजों को हम लोग यहाँ पे पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे ये क्या है, ये है आपका फ्लैट बियरिंग। ठीक है, ये है आपका टायर, ये है outer tie, outer tie rod end.
टाई रॉड इंड के बारे में पढ़ेंगे कि जो टाई रॉड होता है वो क्या काम करता है। इसके बाद आपका है बाल जॉइंट, इसके बारे में भी पढ़ेंगे। ये है आपका कंट्रोल आर्म, ये है कंट्रोल आर्म बुशिंग, ठीक है, बुश वगैरह लगे हैं। रैक एंड पिनियन की बुशिंग है, इनर सॉकेट असेंबली है। इसके बाद जो आपका महत्वपूर्ण पार्ट आता है वो आता है स्टीयरिंग नकल। महत्वपूर्ण पार्ट आता है वो क्या आता है, स्टीयरिंग नकल, इसका कार्य आपसे पूछा जाता है। इसके बाद जो आपका महत्वपूर्ण पार्ट है वो है एंटी स्वे बार। इसके बाद जो महत्वपूर्ण पार्ट है वो क्या है, anti sway bar. Rack and pinion unit है, बेलो है, यहाँ पर एक पार्ट नहीं दिया है, यहाँ पे एक पार्ट भी आपका लगा होता है स्ट्रट, यहाँ पे एक पार्ट और होता है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्ट्रट, ठीक है। यहाँ पे आपका लगा होगा कॉइल स्प्रिंग। साथ ही साथ स्प्रिंग और जो स्प्रिंग और शॉक एब्जॉर्बर के समायोजन से हम लोग क्या करेंगे, शॉक को एब्जॉर्ब करने का काम करेंगे। तो इसी में हमारा क्या लगा होगा, शॉक एब्जॉर्बर, जो कि इसमें क्या दिया है, यहाँ पे देखिए स्ट्रट यहाँ पे दिया है, मैकफर्सन स्ट्रट। तो इसका क्या काम होता है इसके बारे में भी हम लोग पढ़ेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे एक कंपोनेंट आप और लिख लेंगे, शॉक एब्जॉर्बर, शॉक एब्जॉर्बर, ठीक है। अब आपको देखिए इसके कंपोनेंट कौन कौन से जो आगे आपको पढ़ने हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये क्या है, ये कुछ मुख्य कंपोनेंट हैं जहां से आपसे क्या बनेगा, प्रश्न बनेगा। तो इन्हीं के बारे में आपको ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है और इसी के बारे में हम लोग बारी बारी क्या करेंगे, पढ़ेंगे। पहला आपका क्या है, स्टीयरिंग नकल है। दूसरा है आपका स्प्रिंग, तीसरा है आपका टार्सन बार, चौथा है आपका टाई बार या जिसे हम लोग टाई रॉड भी बोलते हैं, इससे भी प्रश्न बनता है। अगला है आपका शॉक एब्जॉर्बर या डैम्पर। प्रश्न यहां से बनता है कि शॉक एब्जॉर्बर को और किस नाम से जानते हैं, तो आप क्या बताओगे, डैम्पर के नाम से जानते हैं। छठवां पॉइंट है स्ट्रट, सातवां पॉइंट है एंटी स्वे बार और आठवां है आपका बाल ज्वाइंट। इतने पार्ट के बारे में हम लोग को क्या करना है, इतने पार्ट के बारे में हम लोग पढ़ना है। ठीक है, ठीक है भाई, लिख देंगे। वैसे मुझे जहां तक पता है कि इनको बहुत ज़्यादा नामों से नहीं बुलाया जाता, इनका नाम क्या होता है, यही होता है। अब देखिए मैकेनिक अपनी भाषा में तो कुछ भी बुला ले, जैसे गियर को गरारी बोल देता है, तो एग्जाम में आपसे गरारी थोड़ी पूछेगा, आपसे गियर ही पूछेगा। तो मैकेनिक की भाषा में उसको क्या बोला जाता है उसको नहीं पढ़ना है, जो किताब में लिखा है उसको आपको पढ़ना है। जैसे कि बहुत लोग को गियर समझ में आता, गियर क्या हो गया, जैसे मतलब जो थोड़े कमज़ोर बच्चे हैं या मतलब वो काम वगैरह ज़्यादा करते हैं, पढ़ाई पे थोड़ा कम उनका फोकस रह पाता है या कम समय मिल पाता है, तो उनको बुक की भाषा बताएंगे तो नहीं समझ में आएगा। लेकिन जो कोई मैकेनिक भाषा बोलेगा वो उनको समझ में आ जाएगा। लेकिन आपसे एग्जाम में मैकेनिक वाली भाषा तो पूछेगा नहीं, आपसे एग्जाम में यही जो किताबी भाषा है यही आपको आपसे पूछा जाएगा। तो आपको इन्हीं चीज़ों के बारे में पढ़ना है।
ठीक है। लीफ स्प्रिंग, हाँ भाई मैं बता दूंगा, बिल्कुल बता दूंगा महेंद्र गुज्जर जी, लीफ स्प्रिंग का फिगर मैं आपको बता दूंगा। देखिए जो जहां से प्रश्न बनेगा भाई आपको कहने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जहां से प्रश्न बनेगा उन चीजों को मैं खुद पढ़ाऊंगा, ठीक है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। अब देखिए ये जो स्टीयरिंग नकल वगैरह है, स्प्रिंग है, टार्सन बार है, टाई बार है, ठीक है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग क्या करेंगे, पहले पढ़ेंगे। पहले क्या करेंगे, पढ़ेंगे। तो यहाँ पे हम लोग, आप लोग पहला हेडिंग डालेंगे। पहला हेडिंग क्या है, पहला हेडिंग आप डालेंगे स्टीयरिंग नकल, स्टीयरिंग, स्टीयरिंग नकल। अब इसको भी मैं पीडीएफ में छपवा सकता था, लेकिन क्या है महत्वपूर्ण चीजें हैं तो थोड़ा इस पर ध्यान दीजिएगा, थोड़ा इस पर ध्यान देके पढ़िएगा। प्रश्न जो आपका बनेगा ज़्यादातर सस्पेंशन सिस्टम से, वो पहला तो उसकी डिफिनेशन वगैरह से बनेगा, क्या काम करता है, कैसे काम करता है, और जो उसके अंदर के कंपोनेंट्स वगैरह से जो प्रश्न बनेगा वो इन्हीं जो आपको कंपोनेंट है इन्हीं से प्रश्न बनेगा तो बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्टीयरिंग नकल में क्या लिखेंगे, यह, यह किसमें लगा होता है, व्हील हब में लगा होता है। हब मैंने आपको जब ब्रेकिंग सिस्टम पढ़ाया था तो वहां पे बताया था। इसमें लिखेंगे यह व्हील हब में लगा होता है, लगा होता है। अब अगला प्रश्न पूछेगा क्या कार्य करता है भैया, तो आप इसमें लिखोगे यह क्या काम करेगा, व्हील को, व्हील को अभी सारी चीजों को पढ़ाने के बाद मैं आपको एक बार फिर से फिगर की तरफ ले चलूंगा और उसके माध्यम से समझा दूंगा, घबराने की जरूरत है नहीं। यह व्हील को सस्पेंशन सिस्टम, सस्पेंशन सिस्टम से क्या करता है, सस्पेंशन सिस्टम से जोड़ने का काम करता है, सस्पेंशन सिस्टम से जोड़ने का काम करता है। कौन, स्टीयरिंग नकल। यही प्रश्न आपसे पूछेगा कि सस्पेंशन सिस्टम को व्हील से जो जोड़ने का काम करता है कौन करता है, स्टीयरिंग नकल करता है। दूसरा आपका पॉइंट है स्प्रिंग। दूसरा आपका क्या है पॉइंट, स्प्रिंग। इसमें आप क्या लिखोगे, यह क्या होता है, सस्पेंशन सिस्टम का, सस्पेंशन सिस्टम का क्या होता है, सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है, सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। किसके साथ मिलकर काम करता है, ज्यादातर शॉक एब्जॉर्बर के साथ मिलकर काम करता है। तो आप इसमें लिखेंगे यह शॉक एब्जॉर्बर, शॉक एब्जॉर्बर के साथ मिलकर क्या काम करेगा? शॉक को एब्जॉर्ब यानी कि झटकों को क्या करेगा? एब्जॉर्ब करने का काम, अवशोषित करने का काम करेगा। मिलकर शॉक को क्या करता है? एब्जॉर्ब करता है, शॉक को एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, जो स्प्रिंग बनी होती है किसकी बनी होती है? स्प्रिंग हमेशा एक अलग तरह के स्टील की बनाई जाती है जिसको हम लोग बोलते हैं स्प्रिंग स्टील। ठीक है, इसमें जो आपकी स्प्रिंग की क्षमता के हिसाब से, स्प्रिंग के बनावट के हिसाब से अलग अलग कंपोनेंट जैसे कि वेनेडियम हो गया, कैडमियम कैडमी, कैडमियम हो गया, निकिल हो गया, मैग्नीज हो गया, ये सभी पदार्थ क्या होते हैं? मिलाए जाते हैं। तीसरा पॉइंट आपका क्या है? तीसरा पॉइंट है आपका, तीसरा पॉइंट हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तीसरा पॉइंट टार्सन बार। तो आप हेडिंग डालेंगे टार्सन बार, इसमें लिखेंगे कभी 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 क्या होता है, वाहन में वाहन में स्प्रिंग के स्थान पर स्प्रिंग के स्थान पर क्या किया जाता है, स्प्रिंग स्टील स्प्रिंग स्टील की बनी एक छड़ का प्रयोग किया जाता है। स्प्रिंग स्टील की बनी एक छड़ एक छड़ का क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे टार्सन बार कहते हैं, जिसे टार्सन बार कहते हैं। ठीक है, तीन पॉइंट आपको क्लियर हुए कि नहीं? अभी फिगर में फिर ले चलूंगा। पूरा पूरा हिंदी में लिखो भाई, हिंदी में ही तो लिखा है, कहाँ इंग्लिश है इसमें बताओ। पूरा हिंदी में ही तो लिखा है, कहाँ इंग्लिश है। शॉक को हिंदी में बोलते हैं झटका और एब्जॉर्ब को बोलते हैं अवशोषित करना। ठीक है, मैं लिख देता हूँ इसको। शॉक मतलब जो झटके लगते हैं उसको हम लोग बोलते हैं शॉक। एब्जॉर्ब को बोलते हैं अवशोषित करना, अवशोषित। ठीक है, स्प्रिंग स्टील को इंग्लिश हिंदी में भी स्प्रिंग स्टील ही बोलेंगे। शॉक एब्जॉर्बर यानी कि झटकों को अवशोषित करने वाला, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, शॉक एब्जॉर्बर बोलेंगे। सस्पेंशन सिस्टम को भी हिंदी में बोलते हैं, आप इसको सस्पेंशन सिस्टम को हिंदी में लिख लो, निलंबन निलंबन प्रणाली। सस्पेंशन सिस्टम को हिंदी में बोलेंगे निलंबन प्रणाली। और कोई दिक्कत? सॉकर कहाँ गया भैया? उसी को शॉक एब्जॉर्बर बोलते हैं यार। सॉकर को हम लोग नॉर्मल भाषा में उसको सॉकर बोल देते हैं, उसका जो इंजीनियरिंग भाषा में नाम होता है वो शॉक एब्जॉर्बर ही होता है। ठीक है, चलिए यार मैं आपको बता दिया जीत जी, गूगल पे कुछ और, किताब में कुछ और। जो आपको एक परफेक्ट राइटर की किताब है वहाँ पे फिफ्टी इज टू वन ही दिया है, एग्जाम में आएगा तो वही मारना। जो प्रॉपर रेशियो होता है, उचित रेशियो होता है एयर पेट्रोल का, वो फिफ्टीन इज टू वन ही होता है। बाकी किताब में क्या दिया है, गूगल में क्या दिया है, उसके बारे में मैं नहीं जानता हूँ। जो इंग्लिश के राइटर होते हैं उनकी किताब का मैं आपको भेज दूंगा, मैं दिखा भी दूंगा। और हिंदी में तो जो बहुत से इधर उधर के राइटर हैं यार, कुछ भी लिख देंगे, तो थोड़ा सा तो मतलब चीज़ों को समझने का प्रयास करो। ऐसा नहीं है कि मैं आपको गलत पढ़ा दूंगा, यहाँ पे कुछ भी पढ़ा दूंगा। तो रिसर्च करने के बाद मैंने आपको बताया प्रैक्टिकल नॉलेज है, चीज़ें वेरी कर सकती हैं, लेकिन जो प्रॉपर रेशियो होता है वो फिफ्टीन इज टू वन ही होता है एयर पेट्रोल का। ठीक है, एयर पेट्रोल का फिफ्टीन इज टू वन ही होता है। चलिए, ये टार्सन बार हो गई। चौथा, चौथा जो पॉइंट है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे, वो हमारा क्या है, टाई बार। टाई बार या इसी को हम लोग बोलते हैं टाई रॉड। ठीक है, इसमें लिखेंगे, इसमें लिखेंगे यह एक मैकेनिज्म है। क्या है? मैकेनिज्म है जो, जो क्या काम करता है, जो व्हील को मोड़ने में, व्हील को मोड़ने में क्या करेगा, स्टीयरिंग की सहायता करता है। मोड़ने में क्या करता है, स्टीयरिंग, स्टीयरिंग की सहायता करता है, सहायता करता है। ठीक है, अगला पॉइंट लिखेंगे, जब स्टीयरिंग, हिंदी में भाई लिख दिया, देखो एक जगह इंग्लिश में लिख दिया, एक जगह हिंदी में। जब स्टीयरिंग क्या करता है, एक व्हील को मोड़ता है, एक व्हील को मोड़ता है तो दूसरा जो व्हील है, दूसरा व्हील किसकी सहायता से मुड़ता है? दूसरा व्हील टाई रॉड या किसकी सहायता से? टाई बार की सहायता से मुड़ता है। टाई बार की सहायता से क्या होता है? मुड़ता है। ठीक है, यही प्रश्न आपसे पूछा जाता है, यही प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि स्टीयरिंग जब एक व्हील को मोड़ता है तो दूसरे व्हील को मोड़ने में कौन सा मैकेनिज्म जो है वो स्टीयरिंग की मदद करता है। तो आप क्या बताओगे? आप क्या बताओगे? जो टाई बार या टाई रॉड होता है यही क्या करता है? ये काम करता है। यही क्या करता है? स्टीयरिंग की दूसरे व्हील को मोड़ने में क्या करता है? मदद करता है। चलिए अगले पॉइंट की तरफ बढ़ेंगे। अगला जो पॉइंट है वो है आपका पांचवा, शॉक एब्जॉर्बर। ठीक है, पांचवा है आपका शॉक एब्जॉर्बर, यानी कि झटके जो आपके बाइक में लगते हैं, यानी कि मान लीजिए रोड आपकी क्या है, ऊबड़ खाबड़ है, तो झटकों को जो अवशोषित करने का काम होता है। ठीक है, कृपया करके लिख दें, कल के एग्जाम में पूरा पता लगा तो आंसर कर देंगे, नहीं तो आंसर नहीं करेंगे। पार के नीचे लिख दो इन्हें और किस किस नाम से बुलाया जाता है। ठीक है भाई, लिख देंगे यार, लिख देंगे, लिख देंगे, परेशान मत हो, लिख देंगे ना दयाल जी, परेशान मत हो। ठीक है, चलिए शॉक एब्जॉर्बर पहले इसको पढ़ लीजिए जो पढ़ा रहा हूँ, इसको पढ़ लो भाई जो पढ़ा रहा हूँ। देखो कुछ तो थोड़ा बहुत आप ये तो मानते हो कि थोड़ा बहुत आपसे ज़्यादा नॉलेज मुझे है, तो प्रश्न कहाँ से पूछेगा, इतना भी थोड़ा बहुत मुझे ज्ञान है तो भाई मैं वही चीज़ों आपको पढ़ाने का प्रयास कर रहा हूँ जो कि आपके एग्जाम में पूछी जाएंगी। बाकी अगर आपकी डिमांड है तो मैं उसको पूरी करने का प्रयास करूंगा, घबराने की जरूरत नहीं है यार, इतना परेशान क्यों हो जाते हो। मैं यहाँ अच्छा खड़ा किस लिए हूँ? आपकी समस्या को दूर करने के लिए खड़ा हूँ ना, तो परेशान नहीं होना है, बस परेशान नहीं होना है। क्या हो गया ये? टाई बार, टाई रॉड और स्वे बार एक ही चीज़ है क्या? नहीं भाई, जो एंटी स्वे बार है वो क्या होता है? अलग होता है, अभी मैं आगे मैं आपको बताऊंगा। और जो टाई बार होता है वो क्या होता है? अलग होता है। शॉक एब्जॉर्बर पहले पढ़ेंगे, तो इसमें आप लिखेंगे क्या होता है। ये मुख्यतः मुख्यतः क्या होता है? दो प्रकार का होता है, दो प्रकार का होता है। कौन कौन सा? पहला आपका हो जाएगा, पहला आपका हो जाएगा यांत्रिक। पहला आपका क्या हो जाएगा? यांत्रिक, जिसे हम लोग बोलते हैं मैकेनिकल।
ठीक है। दूसरा आपका क्या हो जाएगा, द्रव चलित, द्रव चलित, जिसे हम लोग बोलते हैं हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक, ठीक है। अब यांत्रिक का उपयोग आपसे पूछेगा तो छोटे वाहनों में, जैसे कि आप इसमें लिखोगे, इसमें लिखोगे दो पहिया वाहन, दो पहिया वाहनों जैसे कि मोटरसाइकिल, मोटरसाइकिल, स्कूटर आदि में, स्कूटर आदि में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। और द्रव चलित का जो कहाँ पे किया जाएगा, द्रव चलित का कार वगैरह में, कार वगैरह में, कार आदि में किया जाएगा। आपसे पूछता है कि जो हाइड्रोलिक सस्पेंशन सिस्टम है वो कहाँ पर प्रयोग किया जाता है, तो आप क्या बताओगे, कार में प्रयोग किया जाता है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आसिफ जी। चलिए अब हम लोग इसका जो टाइप है द्रव चलित का, उसका टाइप देख लेते हैं। तो आप डालेंगे, बस टाइप आपको पढ़ना है, टाइप आपको पढ़ना है। यहाँ पे लिखेंगे हाइड्रोलिक, हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर। तीन तरह का होता है, कौन कौन सा? पहला आपका हो गया वेन टाइप, वेन टाइप। दूसरा आपका हो गया पिस्टन टाइप, पिस्टन टाइप। और तीसरा आपका कौन सा हो गया, तीसरा आपका हो गया टेलीस्कोपिक टाइप। पूछेगा कि hydraulic shock absorber scopic, telescopic type. पूछेगा आपसे कि जो हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, कितने प्रकार के होते हैं। भाई मुझे नहीं पता यार स्टीयरिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं, मैं आपसे इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। स्टीयरिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं ये मुझे नहीं पता है, और ना भाई आपसे कभी पूछेगा यार कि स्टीयरिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं। आप लोग बात को समझने का प्रयास ही नहीं कर रहे हो। स्टीयरिंग को हिंदी में क्या बोलते हैं बताइए। टेलीस्कोपिक जो हमारा हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर होता है तीन तरह का होता है, कौन कौन सा, वेन टाइप, पिस्टन टाइप और टेलीस्कोपिक टाइप। यहाँ से प्रश्न बनता है कि टेलीस्कोपिक टाइप का जो शॉक एब्जॉर्बर होता है उसके पिस्टन में कितने वाल्व होते हैं, उसके सिलेंडर में कितने वाल्व होते हैं। तो आप लिखेंगे इसके पिस्टन में, या बस यही लिख लीजिए, इसमें, इसमें क्या होते हैं, दो वाल्व लगे रहते हैं, इसमें दो वाल्व क्या होते हैं? दो वाल्व लगे रहते हैं। बस यही प्रश्न आपसे बनेगा। और आपकी यहाँ पे कार्य प्रणाली कैसे कार्य करती है, इससे कोई प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा, इससे कोई प्रश्न आपसे नहीं पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। जो हमारा अगला पार्ट है, अगला पार्ट है वो क्या है? अगला पार्ट है हमारा स्ट्रट। ठीक है, कौन से नंबर का? शायद छठे नंबर का आप लोग देख लीजिएगा। छठे नंबर का जो हमारा पार्ट है वो होता है स्ट्रट। स्ट्रट हिंदी में भी क्या बोलेंगे? स्ट्रट। ये क्या काम करेगा? तो आप इसको लिखोगे, ये ये क्या काम करेगा? स्प्रिंग के बारे में हमने पढ़ लिया, शॉक एब्जॉर्बर के बारे में पढ़ लिया, और मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये दोनों अकेले अकेले ज़्यादा काम नहीं करते, शॉक एब्जॉर्बर और स्प्रिंग मिल के काम करते हैं। तो ये क्या काम करता है? स्ट्रट शॉक एब्जॉर्बर और स्प्रिंग को जोड़ने का काम करता है। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे? यह क्या काम करेगा? शॉक एब्जॉर्बर एब्जॉर्बर और स्प्रिंग को, शॉक एब्जॉर्बर और स्प्रिंग को जोड़ने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है। ठीक है, स्ट्रट के बारे में आपको इतना ही जानना है। अगला जो पॉइंट है वो है आपका एंटी स्वे बार। सातवां जो पॉइंट है वो है एंटी स्वे बार। इसमें आप पहला पॉइंट लिखेंगे, ये ये वाहन सस्पेंशन, वाहन सस्पेंशन के क्या करता है? डिफरेंट साइड्स को जोड़ता है। अभी मैं फिगर फिर से दिखाऊंगा, घबराने की आवश्यकता नहीं। फिर अभी जितनी डिफिनीशन हम लोग लिख रहे हैं फिर एक बार फिगर की तरफ ले चलूंगा और फिर फिगर के माध्यम से आपको समझाऊंगा। तो ये वाहन के सस्पेंशन के डिफरेंट, वाहन के सस्पेंशन के डिफरेंट, वाहन के सस्पेंशन के डिफरेंट साइड्स को जोड़ता है, डिफरेंट साइड्स को क्या करता है? जोड़ने का काम करता है। डिफरेंट साइड्स को जोड़ता है, आप यहाँ पे लिख लो, डिफरेंट साइड्स को जोड़ता है। ठीक है, अगला पॉइंट इसमें क्या लिखोगे? अगला पॉइंट इसमें लिखोगे मूविंग व्हीकल को, मूविंग व्हीकल को क्या प्रदान करता है? स्टेबिलिटी प्रदान करता है, स्टेबिलिटी प्रदान करता है। कौन? हमारा जो एंटी स्वे बार होता है ये। अब लास्ट वाला जो पॉइंट है उसको भी आप लिख लीजिए, वो है आपका बाल ज्वाइंट। आठवें नंबर पर आपका आता है बाल ज्वाइंट। इसमें लिखेंगे vehicle suspension, vehicle suspension, suspension को इस प्रकार, इस प्रकार डिजाइन किया जाता है, इस प्रकार डिजाइन किया जाता है कि वो क्या हो, वो ऊपर नीचे भी हो सके, ऊपर नीचे भी हो सके। ठीक है, उसी में क्या करता है, उसी में बाल ज्वाइंट मदद करता है। उसी में क्या करता है, बाल ज्वाइंट मदद करता है, बाल ज्वाइंट मदद करता है। दूसरा इसका काम क्या है, दूसरा इसका काम क्या है भैया, यह स्पिंडल को, स्पिंडल को व्हील से जोड़ता है, व्हील से जोड़ता है। ठीक है, बस इतना आपको ध्यान रखना है, इतना आपको ध्यान रखना है। चलिए ठीक है, चलिए हाँ वही चीज़ है भाई, वही मैं कह रहा हूँ कि स्टीयरिंग यार किस, किसी भी तरह का हिंदी यार उसका कोई मतलब बनता ही नहीं, स्टीयरिंग की हिंदी का कोई मतलब आपका बनता ही नहीं। तो जल्दी से जो स्क्रीनशॉट लेने वाला बच्चा होगा इसका स्क्रीनशॉट लेगा और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। ठीक है, जल्दी से जो स्क्रीनशॉट लेने वाला बच्चा होगा इसका स्क्रीनशॉट लेगा और फिर हम लोग क्या करेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलिए अब हम लोग क्या करते हैं, आगे बढ़ते हैं। एक तरफ फिर से, फिर एक बार फिर से अपने फिगर की तरफ हम लोग यहाँ पर बढ़ते हैं। ठीक है, अब देखिए जो भी मैंने आपको कंपोनेंट बताए सारे आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। स्टीयरिंग नकल देखिए क्या कर रहा है, मैंने आपको बताया कहाँ पर लगा होगा, व्हील हब में लगा होगा और क्या काम करेगा, सस्पेंशन सिस्टम को व्हील से जोड़ने का काम करेगा। क्या काम करेगा, सस्पेंशन सिस्टम को, ये जो पूरा सस्पेंशन सिस्टम है इसको व्हील से कनेक्ट करने का काम करेगा।
स्प्रिंग का कार्य आपको सिंपल सा पता है, शॉक को एब्जॉर्ब करने का काम करेगा। किसके साथ मिलकर? शॉक एब्जॉर्बर के साथ मिलकर। शॉक एब्जॉर्बर का टाइप मैंने आपको बता दिया, यांत्रिक टाइप का, हाइड्रोलिक टाइप का। हाइड्रोलिक टाइप तीन प्रकार का होता है, वेन टाइप, पिस्टन टाइप और टेलीस्कोपिक टाइप। यहां से प्रश्न बनता है और आपसे प्रश्न बनता है कि टेलो, टेलीस्कोपिक टाइप शॉक एब्जॉर्बर में कितने वाल्व होते हैं, तो दो वाल्व होते हैं। ठीक है, अगला देखिए स्ट्रट मैंने आपको बताया, यहां पे लगा है मैकफर्सन स्ट्रट। यहां पे क्या लगा है? मैकफर्सन स्ट्रट। ये क्या काम करेगा? ये शॉक एब्जॉर्बर और स्प्रिंग को क्या करता है? कनेक्ट करने का काम करता है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये अंदर हमारा जो रॉड है ये शॉक एब्जॉर्बर है, इसके ऊपर क्या लगी हुई है? स्प्रिंग लगी हुई है। तो जो मैकफर्सन स्ट्रट है क्या कर रहा है? दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहा है। ये है आपका एंटी स्वे बार, जो कि क्या काम करता है? मूविंग व्हीकल को क्या करता है? स्टेबिलिटी प्रदान करेगा। और सस्पेंशन के डिफरेंट साइड, देखिए सस्पेंशन का एक साइड क्या हो गया? ये वाला हो गया। एक साइड सस्पेंशन का क्या हो गया? ये वाला हो गया। और दूसरा साइड सस्पेंशन का कौन सा हो गया? ये वाला हो गया। तो सस्पेंशन के डिफरेंट साइड को क्या करता है? जोड़ने का काम करता है, जोड़ने का काम करता है। यहाँ, यहाँ पे आपका लगा होता है बाल ज्वाइंट। ये, ये देखिए यहाँ पे इधर साइड दिखाया गया है, ये इधर आपका बाल ज्वाइंट दिखाया गया है। टाई रॉड मैंने बता दिया, स्टीयरिंग जो व्हीकल को क्या करता है? व्हील को मोड़ने का काम करता है, उसमें क्या करता है? टाई रॉड स्टीयरिंग की मदद करता है। कैसे करता है? जब हमारा स्टीयरिंग एक वे, एक व्हील को मोड़ता है तो दूसरे व्हील को मोड़ने के लिए टाई रॉड क्या होता है? टाई रॉड इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, अब बताइए इतना समझ में आया कि नहीं? तो फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं सस्पेंशन के टाइप्स के बारे में। आगे हम लोग पढ़ेंगे सस्पेंशन के टाइप्स के बारे में। ठीक है, बताइए इतना चीजें आपको समझ में आ गई क्या भाई? इतना जो मैंने आपको पढ़ाया क्या वो समझ में आया? क्या वो समझ में आया? ठीक है यार नवनीत दयाल जी, मैं आपकी बात को नहीं समझ पा रहा हूं कि पार्ट का दूसरा नाम कैसे लिख दें, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि आप क्या मैकेनिक वाला नाम जानना चाह रहे हो भाई? क्या आप मैकेनिक वाला नाम जानना चाह रहे हो? तो अगर आप मैकेनिक वाला नाम जानना चाह रहे हो तो भाई मुझे मैकेनिक वाला नाम नहीं पता, वो तो कुछ भी बोल सकता है अपनी भाषा में, वो नाम मुझे नहीं पता। यही नाम होते हैं इन पार्ट्स के। ठीक है, बाकी अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप कमेंट करिएगा, मैं उसमें आपका रिप्लाई दूंगा। ठीक है, चलिए इंडिपेंडेंट सिस्टम क्या होता है उसी के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, उसी के बारे में हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। अगर आप पहली क्लास ले रहे हैं तो मैं आपको यही गाइड करूंगा कि आप पिछली जो पूरी क्लास है उसको जरूर देखिए, क्योंकि आज हमारा जो टेक्निकल पार्ट है यानी कि जो मेंटेनेंस वाला पार्ट है उसका आज का लास्ट टॉपिक है। तो पिछली क्लास जो भी मैंने आपको पढ़ाई है, इंजन हो गया, ठीक है, इसके बाद क्लच हो गया, गियर बॉक्स हो गया, प्रोपेलर शाफ्ट हो गया, ट्रांसमिशन सिस्टम हो गया, ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, इन सारी चीज़ों को आपको पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, चलिए।
चलिए चलिए अब यहाँ पे depend types of suspension system के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। टाइप्स ऑफ सस्पेंशन सिस्टम के बारे में पढ़ेंगे। तो पहला होता है डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम और दूसरा होता है इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम। यानी कि डिपेंडेंट मतलब क्या, जो क्या हो एक दूसरे के ऊपर आश्रित हो। यानी कि इस पहिए, देखिए पहिया अभी क्या है हमारा नॉर्मल स्थिति में है, इसमें क्या है पहिया जब हमारा एक पहिया उठेगा तो दूसरा पहिया भी क्या होगा, इससे प्रभावित होगा। यानी कि इस पहिए में, इस पहिए में जो सस्पेंशन सिस्टम है, इस पहिए का जो सस्पेंशन सिस्टम है वो क्या है, इस पे डिपेंडेंट है। जैसे कि मान लीजिए अभी आप कोई जॉब वगैरह नहीं कर रहे हैं तो आप किस पे डिपेंडेंट हैं, अपने माता पिता पर डिपेंडेंट हैं, ठीक है। और जो जॉब वगैरह करना हो जाए, करने लगेगा वो क्या हो जाएगा, इंडिपेंडेंट हो जाएगा, यानी कि वो क्या हो जाएगा, स्वतंत्र हो जाएगा। ठीक इसी तरीके से देखिए ये जो आपका डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम होता है उसमें जो एक पहिए का सस्पेंशन सिस्टम है वो दूसरे पहिए से कनेक्टेड रहता है, यानी कि क्या रहता है, डिपेंडेंट रहता है, डिपेंड रहता है। और इसमें इस प्रकार के सिस्टम का, इस प्रकार के सस्पेंशन सिस्टम का उपयोग कहाँ पे किया जाएगा, ट्रक्स में, जो इंडियन ट्रक्स हैं, आप इसमें लिखो ट्रक में, टिपर में, ट्रैक्टर में, ट्रैक्टर इत्यादि में इसका उपयोग किया जाएगा, इत्यादि में, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम की। यानी ये सस्पेंशन सिस्टम क्या होता है, सभी पहियों के जो सस्पेंशन सिस्टम है, सभी पहियों के जो सस्पेंशन सिस्टम है वो एक दूसरे से क्या होंगे, स्वतंत्र होंगे। यानी कि अगर इस पहिए के इस व्हील के नीचे कोई हमारा बम्प आता है या कोई ऊबड़ खाबड़ सतह आती है तो इससे हमारा ये वाला पहिया क्या होगा, प्रभावित नहीं होगा। इससे हमारा ये वाला पहिया प्रभावित नहीं होगा। कहाँ पर उपयोग किया जाएगा, तो आप लिखोगे कार में, ठीक है, कार में आदि महंगी गाड़ियों में इसका उपयोग किया जाता है। आदि महंगी गाड़ियों में, महंगी गाड़ियों में क्या किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, मैं आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझाता हूँ कि मान लीजिए आपने कभी अगर अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में चीज़ों को देखा होगा तो क्या आप बताइए कार पलटती है कि हमारा ट्रैक्टर वगैरह पलटता है, बताइए। जो हम प्रैक्टिकल लाइफ में अपने जीवन में देखते हैं तो क्या होता है, आपकी ट्रक वगैरह पलट जाती है, टिपर वगैरह पलट जाता है, ट्रैक्टर पलट जाता है, लेकिन क्या ऐसा थोड़ी है कि कार ऐसे जा रही है उसके नीचे ऊबड़ खाबड़ सतह आई और हमारी कार क्या हो गई, पलट गई। क्या बताइए, क्या आपने ऐसे किसी पिक्चर की बात नहीं कर रहा हूँ भाई, मूवी की बात नहीं कर रहा हूँ, मूवी में तो सब कुछ होता है, लेकिन नॉर्मल लाइफ में क्या आपने कभी कार पलटते हुए देखा है कि ऊबड़ खाबड़ सतह आई, कार जा रही है और पलट जाए? कार का आपने एक्सीडेंट देखा होगा कि उसे ट्रक वाले ने टक्कर मार दी होगी, ट्रैक्टर ने टक्कर मार दी होगी, लेकिन ऐसा नहीं है कि कार पलट जाए। क्यों? क्योंकि कार में जो होता है वो इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम होता है, जबकि ट्रक वगैरह में क्या होता है, डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम होता है। जब ऊबड़ खाबड़ सतह आती है तो हमारा अगर एक पहिए के नीचे हमारी उठी हुई सतह आई तो क्या होता है, हमारा पूरा जो ट्रक है या जो पूरा टिपर है वो क्या हो जाता है, टेढ़ा हो जाता है, जिसके कारण वो क्या हो जाता है, जल्दी से पलट जाता है। अब आपके मन में एक सवाल आएगा कि क्यों हम लोग तब इसका उपयोग नहीं करते, क्यों हम लोग जो है इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम का उपयोग ट्रक, टिपर या ट्रैक्टर में नहीं करते? तो भैया ये बहुत महंगा होता है, यानी कि इसकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है। और ट्रक वगैरह में एक ही आदमी की जान की बात है, एक ही आदमी मतलब उसमें जान की जो हानि है वो बहुत कम है, एक ही आदमी की। और आपको क्या करना है, जो कास्ट है सामान ढोने वाले वाहनों में क्या करना है, जो कास्ट है वो क्या करना है, कम रखना। हाँ भाई बिल्कुल, विकास दुबे की पलटी थी, देखी थी आपने, ठीक है, वही कह रहा हूँ कि वो अब रियल लाइफ में हो गया यार, लेकिन उसको इग्नोर कर दो, वो भले रियल लाइफ में हो गया उसको इग्नोर कर दो। यहाँ पर जो समझा रहा हूँ उसको समझो कि कार नहीं पलटती है क्योंकि उसमें क्या होता है, इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम, और जो ट्रक टिपर वगैरह पलट जाते हैं उसमें क्या होता है, डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम। अब आपसे एक प्रश्न पूछता है कि डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में क्या प्रयोग किया जाएगा। इसमें तो देखिए पूरा जो हाइड्रोलिक एब्जॉर्बर वगैरह रहेंगे ये सब प्रयोग किए जाएंगे, बहुत इसका जटिल प्रणाली रहेगी। लेकिन इसमें जो हमारा डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम होता है इसमें किसका उपयोग किया जाता है, लीफ स्प्रिंग का। लीफ स्प्रिंग का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग किया जाता है किसमें, डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में। समझ में आ गया कि नहीं? इस पहिए का जो सस्पेंशन सिस्टम रहेगा इस पर डिपेंड रहेगा, इसीलिए इसको डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम बोलते हैं। एक पहिया देखिए उठा तो पूरा वाहन हमारा क्या हो गया, टेढ़ा हो गया। यहाँ पे क्या है देखिए, ये पहिया उठा हुआ है लेकिन पूरा वाहन हमारा क्या है, सीधा है। ठीक है, चलिए बिल्कुल लाएंगे भाई, बिल्कुल लाएंगे, बिल्कुल लाएंगे। हमारा कोर्स खत्म होने के बाद मैराथन में जरूर लाऊंगा, परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं। ठीक है, पढ़ा देंगे, लेकिन मिसलेनियस में टायर के बारे में भी पढ़ा देंगे, लेकिन मिसलेनियस टिपर वगैरह यार एक सामान ढोने का जो आप लोगों ने देखा होगा, जिससे बोल्डर वगैरह लद के आते हैं, उसी को हम लोग टिपर बोलते हैं। ठीक है, बिल्कुल भाई पढ़ा दूंगा, लेकिन मिसलेनियस में पढ़ाऊंगा टायर के बारे में। चलिए अब थोड़ा सा लीफ स्प्रिंग हम लोग देख लेते हैं, यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि लीफ स्प्रिंग का प्रयोग कहाँ पर होता है, डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में होता है। इसके पार्ट्स के बारे में देखिए, लीफ स्प्रिंग को आपस में जोड़ने के लिए जो सेंटर में बोल्ट लगा होता है उसे हम लोग बोलते हैं यू बोल्ट, और इसी को एक नाम से और जानते हैं सेंटर बोल्ट।
सेंटर, इसी को हम लोग सेंटर बोल्ट के नाम से भी जानते हैं। इसको आपस में रीबाउंड करने के लिए, जोड़ने के लिए, बांधने के लिए किसका उपयोग किया जाएगा? रीबाउंड, रीबाउंड क्लिप का उपयोग किया जाएगा। ये वाला जो ऊपर वाली हमारी लीफ होती है ये सबसे लंबी होती है, और पूछा पूछा जाता है कि जो ऊपर वाली लीफ होगी कैसी होगी, सबसे लंबी होगी, सबसे छोटी होगी। तो आप क्या बताओगे? जो ऊपर वाली पत्ती होती है, जो ऊपर वाली लीफ होती है वो क्या होती है? सबसे लंबी होती है। और यहाँ पर क्या होती है? यहाँ पर इसकी आई होती है और आई में इसके एक बुश प्रयोग किया जाता है। कौन सा? Bronze bush. Bronze bush, ये प्रश्न आपसे पूछा जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो हमारी पत्ती है वो ना घिसे। जब बुश घिस जाएगा तो हम क्या कर देंगे? बुश को बदल देंगे। तो क्योंकि यही पार्ट इसी से ज्वाइंट होती है, इसी से क्या होती है? ज्वाइंट होती है। बार बार जब स्प्रिंग दबती है, ऊपर नीचे होती है, तो ये ज्वाइंट, ये हमारा जो आई है वो क्या होता है? घिस जाता है। तो उसको घिसने से बचाने के लिए इसमें एक बुश का उपयोग किया जाता है। कौन से बुश का? ब्रॉन्ज बुश का उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न आपसे बनता है कि जो हमारी लीफ स्प्रिंग होती है कौन सा बल वहन करती है? तो आप इसमें क्या बताओगे? बेंडिंग फोर्स। बेंडिंग फोर्स क्या करती है? वहन करती है। पूछा जाता है कौन सा बल वहन करती है? टेंसाइल फोर्स यानी कि खिंचाव बल, संपीड़न फोर्स, टार्सन फोर्स या बेंडिंग फोर्स। तो कौन सा फोर्स वहन करती है जो हमारी लीफ स्प्रिंग है? वो बेंडिंग फोर्स वहन करती है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे तो पत्तियों की संख्या ज्यादा है, लेकिन किताब में जो प्रश्न पूछा गया है पिछले दो तीन सालों में या किताबों में जो प्रश्न दिया है वहां पर पत्तियों की संख्या पांच से सात बताई गई है। तो आप एक पॉइंट ये भी लिख लेंगे कि लीफ स्प्रिंग में, लीफ स्प्रिंग में पत्तियों की संख्या, पत्तियों की संख्या कितनी होती है? पत्तियों मतलब एक स्ट्रिप, यहाँ पे पेड़ वाली पत्ती नहीं, स्ट्रिप। पत्तियों की संख्या कितनी होती है? पांच से सात होती है। कितनी होती है? पांच से सात होती है। ठीक है, अगला प्रश्न यहां से लीफ स्प्रिंग से क्या बनेगा कि लीफ स्प्रिंग को, लीफ स्प्रिंग को करवा दूंगा भाई, बिल्कुल विकास भाटी जी, मैं प्रैक्टिस सेट भी करवा दूंगा, आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। कोर्स के बाद हमारा प्रैक्टिस सेट ही चलेगा एग्जाम तक, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक आपका प्रैक्टिस सेट चलेगा।
भाई देखिए उसमें गलतियों को कलेक्ट किया जा रहा है, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। एसआरपी बेस्ट म्यूजिक, परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब अगला प्रश्न बनता है कि जो लीफ स्प्रिंग को Chassis, क्योंकि Chassis से कनेक्ट रहेगा और इसके ऊपर क्या रहेगी, पूरा जो हमारा बॉडी वेट वगैरह रहेगा वो रहेगा, तो इसको Chassis से कनेक्ट करने के लिए सकल पिन का उपयोग किया जाता है। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है, तो इसको भी कहीं लिख लेंगे आप, इसमें लिखेंगे इसको यानी कि लीफ स्प्रिंग को Chassis से, Chassis से जोड़ने के लिए, जोड़ने के लिए क्या किया जाता है, जोड़ने के लिए सकल पिन, सकल या उसे साइकिल भी बोलते हैं, बहुत लोग साइकिल भी बोल देते हैं, तो सकल पिन या साइकिल पिन का उपयोग किया जाता है, पिन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो ये रहे कुछ लीफ स्प्रिंग से बनने वाले आपके प्रश्न। ये रहे कुछ किंग पिन भी बोल सकते हो भाई, जो प्रश्न पूछा जाता है वो मैं आपको बता रहा हूं कि सकल पिन के नाम से ज्यादा प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। बिल्कुल भाई देखेंगे मनीष प्रतीक जी, बिल्कुल आपका जो है टेक्निकल और रोड सेंस वाली मैराथन अलग अलग लेकर आएंगे, बिल्कुल कोशिश करेंगे। देखिए आपकी इच्छा के अनुसार से जो चीज़ें सही होंगी वो किया जाएगा, बस आपको परेशान नहीं होना है, ठीक है, परेशान नहीं होना है। चलिए चलिए अब यहाँ पे इसको Chassis से जोड़ने के लिए सकल पिन का उपयोग किया जाएगा, ब्रॉन्ज बुश का उपयोग किया जाएगा, पत्तियों की संख्या पाँच से सात होती है, लीफ स्प्रिंग का प्रयोग डिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में किया जाता है और कौन सा फोर्स वहन करती है, बेंडिंग फोर्स या बेंडिंग स्ट्रेस को वहन करने का काम करती है। समझ में आया कि नहीं भैया, समझ में आया कि नहीं? ठीक है भाई, स्क्रीनशॉट ले लो, बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले लो, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो और फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ। तो वही होता है, इसी को इसी को बोलते हैं सेंटर बोल्ट भी, यू बोल्ट भी बोल देते हैं, अलग अलग नहीं होता है भाई, ठीक है। चलिए, हाँ बिल्कुल वो भी अच्छा करा रहे हैं, वो भी अच्छा करा रहे हैं बिल्कुल, ठीक है। चलिए चलिए अब हम लोग आगे बढ़ेंगे कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं की तरफ, जिसके उत्तर की अपेक्षा मैं आपसे करूंगा कि आप इसमें से जो हमारे पांच बिंदु हैं इसका सही उत्तर आप जल्दी से जल्दी दें। सही उत्तर जल्दी से जल्दी देने का प्रयास आप लोग यहाँ पर करेंगे। तो बताइए, पहला हमारा पॉइंट है कि गाड़ी चलाते समय, मोड़ते समय तथा ब्रेक लगाते समय पहियों की पकड़ सड़क से बनाए रखने का काम कौन करता है?
नोट्स मिल जाएंगे भाई आपको, जल्दी ही मिल जाएंगे। रोजगार विथ अंकित एप्लीकेशन पर आप जाएंगे, वहां पर आपको नोट्स मिल जाएंगे। कार्तिक त्यागी का सबसे पहला उत्तर है और सही उत्तर है सस्पेंशन सिस्टम। यानी कि गाड़ी चलाते समय, मोड़ते समय, ब्रेक लगाते समय पहियों की पकड़ सड़क पर बनाए रखने का कार्य कौन करता है? वो हमारा करता है सस्पेंशन सिस्टम। यहां पे आप लिखेंगे सस्पेंशन सिस्टम। कल इससे रिलेटेड प्रश्नों को भी लेके आ रहा हूं, तो आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। इस वीक में हमारे जो भी टॉपिक हुए हैं, जैसे कि क्लच हो गया, सस्पेंशन सिस्टम हो गया, ट्रांसमिशन सिस्टम हो गया, ट्रांसमिशन सिस्टम के अंतर्गत आपका गियर बॉक्स हो गया, प्रोपेलर शाफ्ट हो गया, डिफरेंशियल हो गया, इन सारे ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, इन सारे टॉपिक से रिलेटेड प्रश्न मैं आपको कराऊंगा। 50 बेहतरीन प्रश्न होंगे, सिंपल प्रश्न होंगे और एकदम परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्न होंगे। तो कल आप लोग जरूर क्लास से जुड़ जाइएगा शाम को 7 बजे, ठीक है। चलिए, बिल्कुल अगर अपने हाथ से नोट्स बना रहे हैं तो उससे अच्छा भाई कुछ नहीं। अगला पॉइंट है कि सड़क ऊंची नीची होने के कारण पहिया ऊपर नीचे उठता है, तब गाड़ी को एक तरफ झुकने से कौन बचाता है? ध्यान से प्रश्न को पढ़िएगा। एक तरफ गाड़ी को झुकने से कौन सा सस्पेंशन सिस्टम बचाएगा? कौन सा सस्पेंशन सिस्टम के बारे में आपको जवाब देना है कि सड़क ऊंची नीचे होने पर पहिया ऊपर नीचे तो हो रहा है, लेकिन गाड़ी हमारी क्या है, फ्लैट है, गाड़ी किसी भी तरफ नहीं झुक रही है, या जो हमारा वाहन है वो किसी भी तरफ नहीं झुक रहा है, तो कौन सा सस्पेंशन सिस्टम ऐसा करने से बचाता है? तो वो होता है हमारा independent suspension system. Independent suspension suspension system, ठीक है। तीसरा तीसरा पॉइंट है कि आधुनिक कारों के अगले पहियों में इंडिपेंडेंट सिस्टम का उपयोग किया जाता है। तो ये तो तीसरा पॉइंट है, इसको आप नोट के माध्यम से नोट कर लेंगे कि आधुनिक कारों के अगले पहियों में भी क्या किया जाता है, इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। चौथा पॉइंट है कि इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में स्प्रिंग कहाँ लगाई जाती है, बताइए जल्दी से बताइए। इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम जो होता है उसमें स्प्रिंग कहाँ पर लगाई जाती है, यानी कि कौन से पहिए में, अगले पहिए में लगाई जाएगी कि पिछले पहिए में भी लगाई जाएगी? ठीक है भाई, आ, रा, रैकी मैं आपका जो है आ, सवाल अपनी टेक्निकल टीम के पास भेज दूंगा। री अटेम्प्ट टेस्ट को री अटेम्प्ट करने का ऑप्शन मैं कह दूंगा अपनी टेक्निकल टीम से कि अगर खुल स, खुल सके तो वो क्या कर देंगे, आपका जो ऑप्शन है री अटेम्प्ट करने का वो खुलवा दिया जाएगा, परेशान होने की आवश्यकता नहीं। तो इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम में स्प्रिंग कहाँ लगाई जाती है, दोनों पहियों में लगाई जाती है। तो आप इसमें लिखोगे दोनों पहियों में, दोनों पहियों में लगाई जाती है कौन सी हमारी स्प्रिंग। अगला पॉइंट है, लीफ स्प्रिंग पिछले पहियों में कितनी संख्या में होते हैं? देखिए बुक में पाँच से सात ही दिया रहता है तो आप वही मानेंगे, बाकी प्रैक्टिकल लाइफ में कितने भी हो सकते हैं। तो आप बताएंगे लीफ स्प्रिंग पिछले पहियों में कितनी की संख्या में होते हैं नॉर्मल, तो आप क्या बताओगे? पाँच से सात, पाँच से सात की संख्या में होते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा Chassis and Suspension System. अगर आपका इससे रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपके मन में कोई सवाल हो Chassis and Suspension System से जुड़ा हुआ तो आप उसको पूछ सकते हैं। जल्दी से पूछिए अगर कोई डाउट हो, और जो स्क्रीनशॉट लेने वाला बच्चा रहे वो जल्दी से एक बार स्क्रीनशॉट ले ले और फिर हम लोग अपनी क्लास को यहीं पर ख़त्म करेंगे। ठीक है, चलिए चलिए ठीक है, चलिए अब एक लड़का क्या बोल रहा है, रवि चौधरी कह रहे हैं कि तो चैम्बर कास्टर एंगल भी पढ़ाना। ठीक है भाई, पढ़ा दूंगा मैं। ड्राइवर पार्ट आराम से करवाना, भाई ये वाला पार्ट भी आराम से ही करवाया है, जल्दबाजी में नहीं करवाया। ये टॉपिक्स ही छोटे हैं, प्रश्न ज़्यादा बनता ही नहीं, तो बहुत ज़्यादा मैं आपको डिफिनीशन और वो करवा के क्या मतलब, कोई मतलब नहीं है। ठीक है, मैराथन कब आएगी सर? मैराथन जब आपका कोर्स खत्म हो जाएगा तब आएगी। ठीक है, बाकी अंकित सर से मैं बात करूंगा, अगर पहले भी आ सकती है। आप लोग वेट करिए, चैनल से जुड़े रहिए। ठीक है, नहीं बाइक में नहीं होता भाई, बाइक में हाइड्रोलिक सस्पेंशन वस्पेंशन नहीं होता। ठीक, वो ऑयल का उपयोग किया जाता है थोड़ा बहुत, लेकिन आप उसको पूरी तरीके से हाइड्रोलिक नहीं बोल सकते हो। ठीक है, क्या दिखा दें भाई एक बार, स्प्रिंग और लीफ स्प्रिंग अलग अलग होता है क्या? बिल्कुल अलग होता है। स्प्रिंग हमारे कई तरह के होते हैं, आप थोड़ा सा यहाँ पर देख लो। देखिए ये है क्या, ये है हमारा कॉइल स्प्रिंग हो गया, इस तरीके से, इस तरीके से। तो स्प्रिंग मतलब एक, आप इसको बोल सकते हो स्प्रिंग क्या है, मतलब बहुत बड़ा टर्म है, उसमें कई तरह के स्प्रिंग आ जाएंगे, tension spring, compression spring, leaf spring. तो स्प्रिंग के अंदर एक स्प्रिंग आता है जिसको हम लोग कहते हैं लीफ स्प्रिंग, पत्ती स्प्रिंग, जो कि मैंने अभी आपको पढ़ाया। ठीक है, चलिए चलिए चलिए, तीन नंबर का नहीं बताया सर। भाई तीन नंबर वो पॉइंट ही लिख दिया था ना पूरा कि आधुनिक कारों के अगले पहियों में इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, उसने पहले ही बता दिए, तो इसमें क्या मैं बताऊं कि आधुनिक कारों के अगले पहियों में इंडिपेंडेंट सस्पेंशन सिस्टम का प्रयोग किया जाता है, ये इसने पॉइंट ही बता दिया, तो इसमें कुछ बताना नहीं है। फ्लाई व्हील मैंने आपको बता दिया है, फ्लाई व्हील मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, हाँ, कमानी। सुभाष का जो है जवाब है कि लीफ स्प्रिंग को बोलचाल की भाषा में हम लोग कमानी बोलते हैं, लेकिन भाई आपसे कमानी नहीं पूछेगा, आपसे लीफ स्प्रिंग ही पूछेगा, लीफ पत, स्प्रिंग पूछेगा, पत्ती स्प्रिंग पूछेगा, यही आपसे पूछेगा। बिल्कुल भाई करवा देंगे, बिल्कुल भाई करवा देंगे। चलिए चलिए, आज के कल का टाइमिंग क्या रहेगा, वही सात बजे। कल जो हमारा पचास क्वेश्चन आने वाले हैं वही डेली आपको सात बजे आ जाना है। जो हमारा टाइमिंग रहता है वो सात बजे ही रहता है। चलिए सात बजे, सात बजे कल क्लास का टाइमिंग सात बजे ही रहता है। तो आज के क्लास में इतना ही। क्लास कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो एक बार वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही साथ क्लास के बाद कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको क्लास कैसी लगी। मिलते हैं कल पूरे वीकली क्वेश्चंस के साथ, प्रैक्टिस के साथ। तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।